दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो दो तीन दिन की सुस्ती के बाद फाइनली स्टॉक के अंदर फिर हमने तेज़ी देखी है और इसके पीछे है बहुत बड़ी गुड न्यूज। सुजलॉन की मर्जर की प्रक्रिया को शेयर होल्डर की रजामंदी मिल चुकी है। अब आप देख ही सकते हो suzlon energy आने वाले समय अपने खर्च को काफ़ी कम करना चाहते हैं और इसके लिए अपनी सुजलॉन की जो ग्लोबल सब्सिडीज कंपनी है उसको सुजलॉन में मर्जर करने जा रहे हैं, जिससे आने वाले समय जो बिजनेस है वो तेज़ी से बढ़ता हुआ दिखाई देगा और खर्च में कटौती भी हो जाएगी और साथ में आने वाले समय कंपनी कुछ बड़े फैसले तेज़ी से ले पाएगी। तो यहाँ पे इस खबर ने यहाँ पे माहौल तो पॉजिटिव बनाया, लेकिन यहाँ पे स्टॉक बॉक्स की तरफ से suzlon energy के स्टॉक को अवॉइड करने की सलाह दी जा रही है। तो क्या है इसके पीछे की वजह, उसको समझने की कोशिश करेंगे। वैसे आपको ये पता ही होगा कि suzlon energy के स्टॉक पे पिछले दो सालों में अगर आप देखें तो लोगों का नज़रिया बदला है। जो इसको पूरी तरह से अवॉइड करने के लिए कह रहे थे कि ये कचरा स्टॉक है, इससे बाहर निकल जाए, वही सारे ब्रोकेज हाउस अब इसमें खरीदारी की सलाह दे रहे हैं और वो भी हंड्रेड के ऊपर के टारगेट दे रहे हैं। क्या वाकई में स्टॉक हंड्रेड को क्रॉस कर जाएगा या फिर यहाँ से गिरावट होगी, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले सुजलॉन के कारोबार की बात करें तो देखो कि फ्राइडे को स्टॉक की शुरुआत हुई 77.70 पर, पॉजिटिव शुरुआत हुई। क्लोजिंग 77.57 के आसपास थी गुरुवार की। इंट्राडे में 77.70 का ये जो शुरुआत वही लो है और वहाँ से एक अच्छी तेज़ी की शुरुआत हुई और 80.50 पर चला गया। यानी दिन में आप देखें तो 4-5% की शानदार तेज़ी देखने को मिली। स्टॉक काफ़ी अच्छी दौड़ लगाई, लेकिन ऊपर के लेवल से आ गई प्रॉफिट बुकिंग, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से ऑलरेडी यहाँ पे बड़े फंड हाउस प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं और उसी तरह से जो इस समय आज प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, उस प्रॉफिट बुकिंग की वजह से जो क्लोजिंग है वो 78.78 पर रही, जहाँ पे 1.56% की तेज़ी देखने को मिली, डेढ़ परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली। अब इसकी परफॉर्मेंस देखें अगर आप तो 6 अगस्त को स्टॉक 66 के आसपास था और उसके बाद स्टॉक के अंदर तेज़ी लौट के आई और पांच ट्रेडिंग सेशन में लगातार स्टॉक दौड़ा। फाइनली 13 अगस्त को 84 पे चला गया। तो 66 के आसपास जो स्टॉक था वो 84 तक चला गया। ज़बरदस्त रिटर्न दिया, वो भी काफ़ी कम समय, अपर सर्किट का यहाँ पे बेनिफिट देखने को मिला। लेकिन 12 अगस्त को ही अगर आप देखें तो जो तेज़ी बनी उसके बाद 13 अगस्त को फिर ब्रेक लग गया, 84 की हाई बना के क्लोजिंग 80 के आसपास ही रही। 14 अगस्त को इसमें आ गई प्रॉफिट बुकिंग। उसके बाद 16 और 19 अगस्त दो दिन इसने फिर तेज़ी बताई, स्टॉक फिर 80 के आसपास आया। लेकिन उसके बाद 20, 21 और 22 तीन दिन इसमें लगातार गिरावट हुई और इस गिरावट में अगर आप देखें तो स्टॉक 77 तक आ गया था, लेकिन फाइनली आप देखो तेईस अगस्त को इसमें फिर तेज़ी बनी है। अब यहाँ से एक संभावना पॉजिटिव बन सकती है। इसकी परफॉर्मेंस देखें तो पिछले 10 सालों में इसने 269 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है, जो ठीक ठाक है, लेकिन जिसने पिछले पाँच सालों में निवेश किया उसको मल्टीबैग रिटर्न मिला है 1969 परसेंट का बम्पर रिटर्न दिया। यूँ कह सकते हैं कि करीब 2000 प्रतिशत का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, क्योंकि ये कोविड काल में एक रुपये के आसपास स्टॉक आ गया था। पिछले दो साल में भी देखें तो इसने 298 परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है, यानी 900 प्रतिशत का शानदार रिटर्न मिला पिछले दो साल में जिसने भी निवेश किया है। पिछले एक साल की बात करें तो स्टॉक ने यहाँ पे 278 परसेंट का शानदार रिटर्न दिया है। और यहाँ पे अगर हम बात कर ले इसके पिछले छः महीनों की रिटर्न की तो आपको 76 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिखाई देगा। और पिछले एक महीने में अगर आप देखें तो इसने 43 परसेंट की शानदार तेज़ी बता दी है। स्टॉक लगातार दौड़ रहा है और पिछले एक सप्ताह में यहाँ पे 2.7 परसेंट की तेज़ी बनी है और वन डे की बात करें तो 1.6 परसेंट की तेज़ी। ओवरऑल अगर आप देखें तो स्टॉक लगातार रॉकेट की गति से दौड़ रहा है। इसके वॉल्यूम में एक तरह से स्टेबिलिटी आ चुकी है। पिछले एक महीने पहले इसका 14 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, सामने थ्री करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और देख सकते हो कि गुरुवार के दिन सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, फोर करोड़ की डिलीवरी उठाई गई और फ्राइडे को सेवन करोड़ का वॉल्यूम हुआ। यानी आप क्लियरली देख सकते हो कि वॉल्यूम एक जैसा बिल्कुल सेवन करोड़ के आसपास ही स्टॉक आपको वॉल्यूम के साथ ट्रेड करता हुआ दिखाई देगा। इससे एक बात तो समझ में आ रही है कि स्टॉक के अंदर अब ज़्यादा उठा फटक दिखाई नहीं दे रही है, एक अच्छी बात है इसके लिए। अब जो फ्राइडे को चार परसेंट के आसपास की जो शानदार तेज़ी बनी तो उसके पीछे वजह थी कि मर्जर को यहाँ पे मंजूरी मिल चुकी है शेयर होल्डर की। तो देख सकते हो कि तीन मई 2024 को ही सुजलॉन के बोर्ड ने मर्ज, मर्जर प्रक्रिया को अप्रूवल दे दिया था। तो सुजलॉन ग्लोबल सर्विस लिमिटेड जो सुजलॉन की सब्सिडीज कंपनी है उसका मर्जर होना है सुजलॉन के अंदर। और इसीलिए अगर आप देखें तो इसको प्रस्ताव को ऑलरेडी तीन मई 2024 को ही मंजूरी दे दी गई थी बोर्ड की तरफ से। तो कंपनी ने यहाँ पे देखो कि 16 अगस्त को अपने शेयर होल्डर और क्रेडिटर्स की बोर्ड में मीटिंग रखी थी और उसमें अप्रूवल लिया गया है। तो जो अपडेट निकल के आ रही है कि शेयर होल्डर और क्रेडिटर्स दोनों ने ही अप्रूवल दिया है, पूर्ण मतों से यहाँ पे प्रस्ताव को पास किया गया है और अब देखो कि मर्जर की प्रक्रिया को आगे बढ़ेगी। साथ में ये सुजलॉन की तरफ से कहा गया है कि जल्द ही एनसीएलटी और दोनों एक्सचेंज एनएसई और बीएसई से भी अप्रूवल ले लिया जाएगा मर्जर को लेकर। तो काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, मर्जर की प्रक्रिया अब आगे बढ़ेगी, शेयर होल्डर की रजामंदी मिल चुकी है, जल्द ही ये मर्जर पूरा होगा और उसके बाद में आप देखें सुजलॉन में एक शानदार तेज़ी की संभावना बन सकती है। अब यहाँ पे सीएनबीसी आवाज़ के ऊपर जो मार्केट एक्सपर्ट है वो सुजलॉन को लेकर खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। यहाँ पे उनके हिसाब से आपको 74 का स्टॉप लॉस लगा लेना चाहिए और स्टॉक में आपको खरीदारी करनी चाहिए। इसके जो टारगेट है वो 100 से लेकर 102 के देखने को मिल सकते हैं, यानी स्टॉक थ्री डिजिट में जा सकता है।
लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो स्टॉक बॉक्स की तरफ से suzlon energy और जोमेटो जैसे शेयर को अवॉइड करने के लिए कहा, उनमें आपको खरीदारी नहीं करनी चाहिए। तो स्टॉक बॉक्स के खुशहाल गांधी ने अपना टेक्निकल नज़रिया बताया तीन शेयरों के ऊपर, जिसमें यस बैंक, जोमेटो और सुजलॉन शामिल है। तो यहाँ पे यस बैंक में उन्होंने खरीदारी की सलाह दी है। उन्होंने देख सकते कि यहाँ पे करीब इसका जो 27.50 का टारगेट दिया है और 23.40 पे स्टॉप लॉस लगा के खरीदारी करनी चाहिए। चार्ट पैटर्न दिखा रहे हैं कि जल्दी यहाँ पे 27 के आसपास स्टॉक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, तो खरीदारी की इसमें सलाह है। लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखें तो suzlon energy में उन्होंने स्टॉक को अवॉइड करने की सलाह दी है। तो देख सकते हो कि सुजलॉन का स्टॉक ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दौड़ चुका है, अब इसमें प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बन रही है। काफ़ी ज़्यादा दौड़ने के बाद इसमें प्रॉफिट बुकिंग का प्रेशर दिखाई दे रहा है क्लियरली, और इस समय जो चार्ट पैटर्न पे जो सिग्नल दिखाई दे रहे हैं वो निगेटिव है। स्टॉक नीचे आ सकता है, प्रॉफिट बुकिंग हावी हो सकती है और इसीलिए इस समय आपको इस स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए, यानी फ्रेश खरीदारी करने से बचना चाहिए, ये स्टॉक बॉक्स का कहना है। और बात सच भी है, हो सकता है कि स्टॉक थोड़ा नीचे आए, तो अगर आप नई फ्रेश खरीदारी करें तो थोड़ा सा डीप में खरीदारी का मौका तलाशे। स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़ चुका है, हो सकता है आपको नीचे के लेवल पे, यानी ये स्टॉक आपको 75 के आसपास भी खरीदारी का मौका दे दे। वैसे यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ पूरी तरह से बना हुआ है। 90% यहाँ पे बाय की कॉल है, 0% सेल की कॉल है, 10% होल्ड की कॉल है, यानी सुजलॉन में 100% लोग इस स्टॉक को खरीदना पसंद करें इस समय। अब पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं, तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 74 का पहला सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक आपको 69 तक जाता हुआ दिखाई देगा। गिरावट और जारी रही तो फिर ये 64 तक भी जा सकता है, इसका आपको खास ध्यान रखना है। ये सपोर्ट टूटने में काफ़ी बड़ी गिरावट हो सकती है। पॉजिटिव माहौल बना तो 84 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार किया तो फिर 89 तक स्टॉक जाता हुआ दिखाई देगा। तेज़ी जारी रही तो फिर 94.96 यानी 95 तक स्टॉक जा सकता है। तो बिल्कुल तेज़ी में स्टॉक तेज़ी से आगे बढ़ सकता है, लेकिन गिरावट हुई तो ये, ये भी आपको ध्यान रखना है 64 तक भी जा सकता है। और इसीलिए इस समय आप फ्रेश खरीदारी करें तो थोड़ा वेट करें, लेकिन जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वो बने रहे। स्टॉक बहुत अच्छा है, आने वाले इसमें सुजलॉन आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.